नमस्कार मित्रों मैं भरत रानेज अपने जोतिष प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मित्रों आजम बात करेंगे अगनिवास के बारे में कि अगनिवास क्या होता है और अगनिवास कैसे ग्याद किया जाता है मित्रो जब अगनिवास पर्थवी पर हो अगनिवास पर्थवी लोग पर होता है स्वर्ग लोग में होता है और पातालोग में होता है तो अगनिवास जब पर्थवी लोग पर होता है उस समय हवन किया जाए तो उसके पुन्यों का फल हमें मिलता है और अगनिवास अगर स्वग लोग में हो या पातालोग में हो तो उस समय अगर हम हवन करेंगे तो हमें पुन्यफल नहीं मिलेंगे तो अगनिवास और सुब मुहरत, सुब योग हवन करते समय हमें अवश्य देखने चाहिए हवन करते समय किन नक्षत्रों में हवन करना है किन तित्यों में हवन करना है इसके बारे में मैंने एक वीडियो बना है वो वीडियो इस वीवरान में लिंक दे दूँगा वो वीडियो भी आप देख सकते हैं इसके बाद बाद करें तो अगनिवास कैसे ज्यात करें यानि अगनिवास पर्थवी पर हैं यह हमें कैसे पता करें तो जोतिस के अनुसार इसकी एक वीदी है यह वीदी में आज आपको बताऊँगा मित्रो रवी वार से लेकर सनी वार तक हम वारों को एक संख्या दे देंगे तो रवी वार को हम देंगे एक नमबर इसी तरह हम सोम वार को दो नमबर मंगल वार को तीन नमबर बुद्वार को चार गुरु वार को पांच सुक्र वार को छे और सनी वार को साथ नमबर दे दें इसके बाद हम बात करें तिति के बारे में कि जिस तिति को हम हवन करने जा रहे हैं उस तिति की नंबर क्या है उस तिति की संक्या क्या है तो मित्रो पर्थमा से लेकर पूर्णिमा तक यानि सुक्लपक्स की जो 15 तितिया होती है पर्थमा से लेकर पूर्णिमा तक उन्हें हम कर्म वाई एक से लेकर 15 नमबर देंगे, तो पुर्णीमा हो गई 15 नमबर, dasma टिती जो सुकला पक्स की होगी वो एक नमबर, त॥ित्या टिती दो नमबर, तित्या टिती तीन नमबर, इसी तरह से पुर्णीमा जो पंदर्वी टिती है, से हम 15 नंबर देंगे इसके बाद बात करें कृष्णपक्स की तितिया क्रिष्णपक्स में भी हवन होता है तो क्रिष्णपक्स की जो तितिया होगी तो क्रिष्णपक्स की पर्थमा तिति को हम 16 नंबर यानि continue 30 तितिया होती है उन्हें हम continue नंबर देंगे पुर्णिमा के बाद 15-16 ऐसे हम नंबर देंगे तो क्रिष्ण पक्स की दृतिया तिति को 17 नंबर तितिया को 18 नंबर चतूरति को 19 और पंचमी को 20 नंबर इस तरह से फिर आगे जाकर 30 वी तिति जो है वो अमावशय तिति हाएगी उसे हम 30 नंबर दे देंगे तो इस तरह से हम तितियों को संक्या के अनुसार चानेंगे तो मित्रू ये तो हमने ग्याद कर लिया दीनों की संक्या और तिथी की संक्या जो है वो किस पर कर रहेगी इसके बाद में हमें जिस तिथी को हवन करना है उस दिन का अगनीवास ग्याद करना है तो दुतिया तिति हम लेते हैं, क्रेश्न पक्स की दुतिया तिति अगर हम लेते हैं, तो उसका नंबर जो है, वो 17 नंबर है, तो हम यहाँ पर 17 नंबर लिखेंगे, फिर जो भी तिति का नंबर है, उसमें हम एक एड कर देंगे, एक जोड देंगे, तो यहाँ पर टोटल आ माल लीजे कि हम बुद्वार को हवन कर रहे हैं तो यहाँ पर हम चार नमबर जोड़ेंगे तो यहाँ पर टोटल आएगा 22 नमबर मित्रो समझ गए होंगे कि पहले हमें तीथी की संक्या लेनी है उसमें फिर हमें एक नंबर जोड़ना है कोई भी तीथी हो उसमें हमें एक नंबर जोड़ना है फिर जो टोटल आये उसमें दिन की संक्या जोड़नी है यानि दिन अगर मंगलवार होता तो तीन नंबर लिखत लाए हमें भाग है ना चार का देना है उसमें उस संक्या में चार का भाग देना है उसको उस संक्या को चार से डिवाइड करना है तो यहां पर हम चार से डिवाइट करेंगे 22 को यहाँ पर आया 5 तो इस तरह से यहाँ पर दो नमबर सेस रहेगा तो मित्रो अगनी वास में ऐसा मना जाता है कि जब हम जो संक्या आ रही है उसमें 4 का भाग देंगे तो अगर दो नमबर आता है या फिर एक नमबर आता है यानि दो सेस रहता है या एक सेस रहता है तो ऐसे में अगनी वास जो है वो पाताल में या स्वर्ग में है तो ऐसे में हवन जो है वो नहीं किया जा सकता है अगर यहाँ पर सेस जीरो या तीन नमबर आता तो अगनी वास जो है वो प्रत्वी पर होता तो हम हवन कर सकते हैं तो मित्रों इस तरह से अगनिवास ज्याद करेंगे मैंने जो आपको सुत्र के अनुसार जानकारी दी आपको अवश्य समझ में आये होगी और मेरे द्वारे दीगे जानकारी आपको अवश्य पसंद आये होगी वीडियो को लाइक करना अपने मित्रों के साथ सेर करना फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ धन्यवाद